मदद केतु पे खुद Shani बढ़ता, वरना केतु खुद कटता हो। वैद धनवंतर नजर का होता, काम Shani सब उम्दा हो। नमस्कार दोस्तों, आज हमारा बात करने का विषय है Shani भाव नंबर तीन। यानी अगर Shani तीसरे भाव में आकर बैठ जाए तो ऐसे इंसान के ऊपर Shani के क्या अच्छे और क्या मंदे प्रभाव रहे, आज हम उस पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, Shani साइंस और टेक्नोलॉजी का कारक भी है, इसलिए इस भाव में बैठकर इंसान को टेक्निकली बहुत स्ट्रांग बनाता है। तीसरे भाव में बैठा हुआ Shani इंसान को निरोगी, विद्वान, बुद्धिमान बनाता है। ऐसा इंसान चतुर, धीर, वीर और साहसी इंसान होता है, परंतु खर्चीला अधिक होता है। उसका भाग्य भले ही धीरे धीरे बढ़ता है, लेकिन अंत में तरक्की करता है। ऐसा इंसान धार्मिक आचरण करने वाला, आध्यात्मिक चिंतन करने वाला भी होता है। दोस्तों, जो तीसरा भाव है भाव है वह बाहर जाने का रास्ता भी बोला गया है। Shani धीमी चाल और विघ्न पैदा करने वाला भी माना जाता है। अर्थात अगर तीसरे भाव में Shani हो तो ए, ऐसे इंसान उस समय विदेश यात्रा करना चाहे तो Shani, जब Shani की आयु चल रही हो, यानी कि 18 साल, 36 साल या 42 साल, या फिर Shani का गोचर चल रहा हो, या फिर वर्षफल में Shani भाव नंबर तीस में तीसरे में बैठा हो, या फिर उसकी महादशा चल रही हो, तो ऐसे इंसान को विदेश यात्रा में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कभी-कभी तो विदेश यात्रा होते होते ही रह जाती है और कई बार यात्रा में विघ्न या बीमारी आदि या कानूनी लफड़े भी देखे गए हैं। इसके लिए मैं इसके उचित उपाय करके ही इंसान को यात्रा करने की सलाह देता आया हूँ। Shani अगर मंदा हो या कर लिया गया हो, या फिर बड़े भाई से झगड़ा करके या छोटे भाइयों के सुखों में ऐसा कमी देखी गई हो, तो ऐसे इंसान के घर में ये मैंने पाया है कि उसके नॉर्थ वेस्ट साइड में कोई बहुत बड़ा पत्थर या मार्बल आदि का टुकड़ा पड़ा होगा, या फिर ऐसे इंसान के नॉर्थ ईस्ट की साइड में किसी तरह का कोई बड़ा लकड़ी का पेड़ या कोई कीकर का पेड़ आदि लगा होगा। तो उस वक्त ऐसी जो चीज़ें हैं उसको वहाँ से हटाना जो है, उससे Shani जो है वह अपना जहरीला असर देना बंद कर देगा। कभी-कभी जब Shani मंदा असर देने पे आए तो घर के अंदर लगातार तीन मोते देता है आगे पीछे, और रिश्तेदारों के अंदर, अपने दूर नज़दीक के रिश्तेदारों के अंदर ऐसा देता है और कुछ ही महीनों में देता है। इसलिए आपको Shani को यहाँ पर मंदा करने से बचना चाहिए और भूल कर भी घर के अंदर लकड़ी या चौगाठ या ऐसी जो चीज़ें हैं या ईंधन आदि हैं वह छत के ऊपर नहीं रखनी चाहिए और ना ही अपनी नॉर्थ ईस्ट में रखनी चाहिए। दोस्तों, एक और चीज़ मैं बोल बो, बोलूँगा कि जो आपका नॉर्थ ईस्ट है, जितना आप साफ रखेंगे उसमें किसी तरह का भारी भरकम स्थान सामान नहीं रखेंगे, Shani तीसरे में बैठकर उस उतना ही अच्छा और नेक फल देगा। और तो और ऐसे इंसान को किसी भी नेक काम से पहले अगर वो नेक काम पर जाने लगा है और उसको सामने से उसको लकड़ी दिखाई दे या कोई लकड़ी लेकर जाता दिखाई दे, तो फिर इसका जो असर है वह मंदा होगा। इसलिए उस समय उसको चाहे कुछ समय के लिए ही अपना सफ़र डिले करना पड़े या रोकना पड़े, वैसा उसको करना चाहिए। लेकिन इसके अलावा जो बाकी लोग हैं उनके लिए ये वहम ही है। दूसरी सबसे विशेष बात जो Shani तीन वालों को याद रखनी चाहिए वह ये है कि मकान बनाते वक्त की जो सावधानी है, जैसे कि भूल के भी Shani तीन वाले को दक्षिण मुखी मकान नहीं बनाना चाहिए। मकान बनाते वक्त कोई नींव ऐसी ना रखें जिस नींव के ऊपर आपने कभी दीवार ना बनाई हो, क्योंकि ऐसा इंसान नींव बनाकर उसके ऊपर फर्श डाल देगा और दीवार नहीं बनाएगा तो Shani मंदा हो जाएगा। बिना दीवार की नींव भी Shani को नुकसान देने पे उकसाती है। अगर किसी भी वजह से मकान या Shani का सुख आपको नहीं मिल रहा है तो लाल किताब कहती है कि ऐसे इंसान को तीन दुनियावी कुत्तों की सेवा करनी नेक रहेगी। मैंने पहले भी कई बार बताया है कि पंजाब में कहावत है कि बहन के घर भाई कुत्ता, नान के घर धोता कुत्ता और ससुराल के घर जवाई कुत्ता। यानी ये तीन जो दोहता, साला और दामाद है, इनको दुनियावी कुत्ता बोला गया है और इनकी जो सेवा करना नेक असर पैदा करता है। और अगर किसी वजह से अगर ऐसा इंसान ऐसा नहीं कर पाए तो उसे तीन मिट्टी के कुत्ते जिनका रंग काला सफ़ेद हो और मुंह बंद हो, ऐसे घर में रखने चाहिए, या फिर तीन असली कुत्ते भी वह पाल सकता है। विषय बहुत लंबा है, हमारे पास समय की कमी है, इसकी वजह से अगर आपको और डिटेल चाहिए हो तो हम हमसे हमसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। अब बात करते हैं उपाय की। ऐसे इंसान को क्या उपाय फल देंगे? मैंने जैसे ऊपर तीन अभी जो उपाय उपाय बताया तीन कुत्तों वाला, तो घर में तीन मिट्टी के कुत्ते रखने ऐसे इंसान को नेक फल देंगे। ऐसा इंसान अगर आंखों की दवाई मुफ्त या किसी ट्रस्ट या हॉस्पिटल में देता रहे तो भी इसको पैसों की कभी कमी नहीं होगी। ऐसा इंसान साले की, धोते की, दामाद की जितनी सेवा करेगा इसकी किस्मत उतनी बुलंद होगी। Shani छोटे भाई का कारक भी है और चाचा का भी, इनकी सेवा करना ऐसे इंसान को नेक फल देगा। इसी तरह नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ ईस्ट के अंदर लकड़ी के भारी सामान या लोहे के भारी सामान नहीं रखने चाहिए, ना ही उस डायरेक्शन में किसी तरह का पेड़ लगाना चाहिए।
अपने घर के मेन गेट पर ऐसे इंसान को तांबे का या पीतल का, ब्रास का स्वास्तिक लगाना भी उचित फल देगा। दोस्तों, ऐसे इंसान को कारोबार क्या करना चाहिए? अगर Shani तीन वाला इंसान सनग्लासेस का या नज़र के चश्मों का काम करे या कॉन्टैक्ट लेंस का काम करे तो फ़ायदा देगा। आई ड्रॉप्स ऐसे इंसान को या मेडिसिन्स आई ड्रॉप की मैन्युफैक्चरिंग या आयुर्वेदिक या एलोपैथिक फ़ायदा देंगे। जो खजूर्स होते हैं, जिनको हम लोग ड्राई डेट्स बोलते हैं, ऐसे चीज़ों को अगर ये होलसेल में सेल करे तो भी इसको बहुत फ़ायदा होता देखा गया है। ऐसा इंसान नीम, सागवान, आबनूस ऐसी महंगी लकड़ियों का काम करे तो भी इसके अंदर इसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मैंने <clears throat> देखा है। दोस्तों, जो Shani महाराज हैं उनका जो एक चक्र है, राशि चक्र, बारह राशियों में वे तीस साल में पूरा करते हैं, यानी कि Shani एक राशि के अंदर ढाई साल तक रुकते हैं और हर ढाई साल बाद अपनी एक राशि चेंज करते हैं। इसी तरह से Shani से आप जब भी किसी इंसान के ऊपर कोई बहुत बड़ा क्रिमिनल केस या कोर्ट कचहरी आती आदि हो जाए तो भी हमें Shani महाराज को देखकर ही उपाय करवाने पड़ते हैं। कोई भी भारी भरकम काम हो, राज मजदूरी का काम हो, लेबर का काम हो, आंखों से अंधे लोग जो होते हैं या फिर मजदूरी करने वाले राजमिस्त्री लोग या किसी भी तरह की लेबर के काम, या अगर आप मेडिकल लाइन के अंदर आए तो किसी तरह की सर्जरी को देखना हो, इन्फेक्शन को देखना हो, ये सब चीज़ों को हम Shani महाराज से देखकर ही कुंडली में उनका उपाय बताते हैं। और Shani महाराज अपना सबसे अच्छा और मंदा फल दोनों मकान के ऊपर भी देते हैं। इसलिए आपको किस उम्र में, किस आयु में मकान बनाना चाहिए, किस दिशा में मकान बनाना चाहिए, ये Shani आपके किस भाव में बैठा है उसके अनुसार ही एक अच्छा ज्योतिषी तय करता है। इसके लिए आपको इसका निर्णय लेने के लिए आपको किसी अच्छी ज्योतिषी की परामर्श की ज़रूरत हो तो आप अपने आसपास बहुत कोई अच्छे जानकार से आप उनसे मिल सकते हैं, या फिर हमारे ऑफिस में हमारे दिए हुए नंबर पे फ़ोन करके आप हमसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। दोस्तों, हम अलग-अलग विषयों पर सभी ग्रहों के सभी भावों के ऊपर अपनी वीडियोस डालते आ रहे हैं, आगे भी डालते रहेंगे। आप अपना प्यार और अनुकंपा हमारे पे बनाए रखिए। जल्दी मिलेंगे नए एपिसोड में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।